हेलो एवरीवन, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही बढ़िया समर ड्रिंक की रेसिपी लेकर आई हूँ और इसे बनाना बहुत आसान है। एक बार बना के आप इसको 10-15 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और इसका बनने के बाद जो टेस्ट आता है वो एकदम मार्केट के सॉफ्ट ड्रिंक की तरह ही आता है। तो आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पाँच नींबू लिया है, जिनको मैंने पानी में अच्छे से धो लिया है। तो इनको आपको पहले अच्छे से धो लेना है, उसके बाद फिर इनको आपको ले लेना है और इसमें डाल लेना है नमक। तो मैंने यहाँ पे इसमें दो चम्मच भर के नमक डाल दिया है और अब मैं इसको अच्छे से घिस लूँगी। तो जो नींबू की बाहरी स्किन है उसको हमें अच्छे से नमक के साथ इस तरीके से रब कर लेना है, चारों तरफ घुमा घुमा के अच्छे से। और इसे बनाने के लिए आप कोशिश करिए कि जो नींबू ऊपर से ग्रीन दिखता है वैसा नींबू ले, उससे क्या होगा कि ये जो है बनने के बाद इसका जो लुक है बहुत ही बढ़िया आएगा। पर यहाँ पे इस टाइम मुझे नहीं मिल पाया था, ये थोड़े येलो से दिख रहे होंगे आपको और है भी। तो इनको मैंने अच्छे से नमक के साथ रब कर लिया है। अब मैंने इसमें नॉर्मल पानी डाल दिया है और पानी डाल के इसको दो तीन पानी अच्छे से धो लिया है मैंने। तो देखिए यहाँ पे नींबू को धो के मैं साइड में रख दूँगी। और उसके बाद यहाँ पे मैंने एक खाली शीशे का बोतल लिया है, ये हनी का बोतल था, तो ये अभी खाली हो चुका है, मैंने इसको धो लिया था। और अब मैं इसको गर्म पानी में थोड़ी देर उबाल लूँगी, ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट आपको इसको खौलते पानी में इस तरीके से उलट पलट करके और इसको थोड़ा सा उबाल लेना है। उसके बाद आप गैस बंद कर दीजिए और ये निकाल कर इसको अच्छे से सुखा लीजिए, हालांकि ये बहुत जल्दी सूख जाता है। और उसके बाद जो ये नींबू मैंने धो के निकाला था, इसको आपको कपड़े से या फिर टिश्यू पेपर से अच्छे से पोंछ लेना है। इसके ऊपर का जो पानी है एकदम अच्छे से सुखा लेना है, पानी इस पर ज़रा सा भी रह, नहीं रहने देना है। तो इनको आप अच्छे तरीके से सुखा लें इनके ऊपर का पानी, और सुखा लेने के बाद फिर हम इसको काटना स्टार्ट करेंगे। तो अब इनको हम काट लेते हैं और इनको काटने के लिए आपको अच्छे खासे धार वाली चाकू की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हमें इनके दोनों साइड का जो वाइट वाला पार्ट होता है उसे काट के अलग कर लेना है और उसके बाद इसके पतले पतले इस तरीके से स्लाइस बना लेना है। और ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ना ज़्यादा मोटा करना है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, बस इसी तरीके से काट लेना है। तो मैं यहाँ पे सारे नींबुओं को काट लूँगी।
और इसे काटने के लिए आप धार वाली ही चाकू का इस्तेमाल करें, तभी जो है आपकी जो ये नींबू की स्लाइस है, ये काफ़ी बढ़िया बनेगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने काट लिया है सभी नींबुओं को और इस टाइम पे यहाँ पे जो इसके अंदर इसके बीज हैं, उनको आप सेपरेट कर लें निकाल के। हालाँकि मैं यहाँ पे भूल गई थी निकालना, मैंने बाद में निकाला था, पर आप इसको निकाल के अलग कर लें। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है चीनी। तो चीनी आप लें उतना ही जितना कि आपने नींबू लिया है। नींबू को आप अच्छे से वज़न कर लें, जितना आपका नींबू है बस उतना ही आपको चीनी लेना है। तो मैंने यहाँ पे वेट तो नहीं किया था, मैंने अंदाजे से इसमें बस चीनी देखिए ऐड कर दिया है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि चीनी और नींबू दोनों की जो दोनों का वज़न होता है वो बराबर होना चाहिए। और बस ये जो बोतल मैंने पानी में रखा था उबाल कर, इसको हमें अच्छे से सुखा लेना है अंदर तक। सुखा ले, हालाँकि ये गर्म रहता है तो सूख जाता है, अपने आप ही इसका पानी सूख जाता है। तो देखिए सूखा हुआ बोतल ले लेना है एकदम साफ़ और उसमें आपको ये सारे नींबू डाल देने हैं। और जो चीनी बचेगी ना उसको भी आपको इसमें डाल के, तो यहाँ पे मैंने डालना स्टार्ट कर दिया है। तो बस इसी तरीके से आप इसको भर दीजिए जितना आ जाता है। और जो आखिर में चीनी बचेगी उसको भी मैं ऊपर से इसी बोतल के अंदर डाल दूँगी। और डाल लेने के बाद यहाँ पे सॉरी गाइस मिस हो गया है वो वीडियो क्लिप मुझसे। यहाँ पे आपको किसी साफ़ पन्नी से कवर करके बोतल का जो ढक्कन है उसके ऊपर लगाना है। मतलब पहले बोतल को साफ़ पन्नी से कवर करना है, उसके बाद इसके ऊपर ढक्कन लगा के आपको दो से तीन दिन तक इसको छोड़ देना है। तो ये देखिए मैंने मिस कर दिया था यहाँ पे, जो वीडियो क्लिप है ना मुझसे वो गिल्च हो गई शायद। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से इसको पन्नी लगा कर तीन दिन तक इसको छोड़ दिया था। और आपको इसको धूप में नहीं रखना है, आप इसको छाँव में रखिए, मतलब रूम में ही रखिए कहीं तीन दिन के लिए इस तरीके से। तो ये आप देखिए तीन दिन बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। तो ये देखिए जो चीनी है वो अच्छे से घुल के और सिरप की तरह हो गई है। और नींबू भी देखिए अभी ये थोड़े और गलेंगे, लेकिन तीन दिन के बाद आप इसका जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसका ड्रिंक बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्लास लिया हुआ है और इसमें से हम दो इस तरीके से नींबू का जो पीस है वो निकाल के ग्लास में डाल लेंगे।
तो यहाँ पे मैंने इसमें दो स्लाइस डाल दिया है और थोड़ा सा सिरप डाल दिया है। लगभग दो से तीन चम्मच आपको सिरप इसमें डाल लेना है और सिरप वही जो अभी बोतल में आपने देखा। और बस इसके बाद हमें इसमें डाल देना है कुछ आइस और आइस आप उतना ही डालें जितना आपको ठंडा चाहिए। और आइस डालने के बाद हम इसमें डालेंगे सोडा वाटर। तो ये देखिए, ये मैंने लिया है सोडा वाटर और ये आप डाल लीजिए इस ग्लास में। तो एक ग्लास ड्रिंक बनाने के लिए दो स्लाइस, तीन चम्मच सिरप और थोड़े से आइस, थोड़ा सा सोडा वाटर आपको चाहिए। और अच्छी खासी बाहर वाली जो सॉफ्ट ड्रिंक होती है, वैसे ड्रिंक बन के तैयार हो जाएगी। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और इस जो ये बोतल है, इसको आप फ्रीज़ में भी रख सकते हैं और ऐसे रूम टेम्परेचर पे बाहर भी रख सकते हैं। तो बस जब भी आपका कुछ ठंडा पीने का मन हो तो आप इस तरीके से घर में बना लें। और बस आप सभी को अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फैमिली फ्रेंड में और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।